फ्रांस में एक टीचर की नृशंस हत्या स्कूल के बाहर इसलिए कर दी गई क्योंकि उसने अपने स्टूडेंट्स को पैगंबर मोहम्मद के कार्टून दिखाए थे। हत्यारे को पुलिस ने गोली मार दी। इसके बाद फ्रांस के राष्ट्रपति एमेनुअल मैक्रो ने टीचर सैमुअल पैटी की हत्या को इस्लामिक आतंकवाद करार दिया था। उन्होंने कहा था कि इस्लाम हमारा भविष्य हथियाने का इरादा रखता है, जो कभी भी पूरा नहीं होगा। इन घटनाओं के बाद से ही फ्रांस और मुस्लिम वर्ल्ड टकरा रहे हैं, क्योंकि मैक्रो ने मोहम्मद के कार्टूनों को जारी रखने की बात कही है। लेकिन बात इससे कुछ ज्यादा ही है, क्योंकि मुस्लिम मोहम्मद के किसी भी कार्टून को ईश निंदा मानते हैं, तो ऐसे में मुस्लिम देशों ने फ्रांस के प्रोडक्ट्स को बॉयकॉट करना शुरू कर दिया है। हालांकि फ्रांस ने इस तरह की मुहिम को कुछ कट्टर अल्पसंख्यकों की चालबाजी कहा है, लेकिन मामला गंभीर होता जा रहा है। सोशल मीडिया से लेकर आधिकारिक तौर पर कई मुस्लिम देश इस बारे में बयान दे रहे हैं। कुवैत में करीब 60 संस्थाओं के गैर सरकारी कोऑपरेटिव संगठन ने बीते 23 अक्टूबर को बॉयकॉट फ्रांस को लेकर निर्देश जारी किए और कई स्टोर्स में फ्रेंच प्रोडक्ट का व्यापार बंद हो गया। दोहा में भी इस तरह की खबरें हैं। इसके साथ ही कतर यूनिवर्सिटी ने फ्रांस के रवैये को इस्लाम के खिलाफ बताते हुए फ्रेंच सांस्कृतिक सप्ताह के कार्यक्रम को टाल दिया। मुस्लिम देशों में फ्रांस और मैक्रो के खिलाफ विरोध प्रदर्शन लगातार बढ़ते जा रहे हैं।